Good morning friends, GST platform के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। बहुत ही अच्छा और एक गजब का जजमेंट आप सबके लिए अब यहाँ पर सेक्शन 74 के अंदर आया है, जो कि इन फेवर ऑफ असेसी है। जुड़े रहिएगा इस सेशन के एंड तक, आपके बहुत काम आने वाला है ये वाला सेशन। देखिए इशू क्या इन्वॉल्व था। The proceedings under section 74 was initiated. Section 74 में फ्रॉड का इल्जाम लगाते हुए प्रोसीडिंग्स करी गई और एक नोटिस जो है वो इशू किया गया on the ground that one of the suppliers, यानी कि कोई एक पर्सन है जिसने किसी सप्लायर से माल परचेज किया है, परचेज करके आप बिजनेस करते हैं और वो जो सप्लायर है वो not found, यानी कि वो मिला ही नहीं, इन एग्जिस्टेंस। जो आम तौर पे अभी मैक्सिमम चीज तो यही चल रही है, आपका सप्लायर आपको 17 18 18 19 19 20 में वो सही से बिजनेस कर रहा था, वो आपको माल बेचा, उसने जेन्युइन सारे ट्रांजैक्शंस करें, उसके बाद कोविड के अंदर उसका बिजनेस बंद हो गया। अब यहाँ 2022 में 2023 में 17 18 18 19 19 20 ये so on so forth period के लिए डिपार्टमेंट ये कह करके कि भैया आपने जिस सप्लायर से माल परचेज किया था उसका तो रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो चुका है, अब चूँकि उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया है तो आपने जो पिछली भी जेन्युइन ट्रांजैक्शंस करी होंगी हम तो उस पे भी इल्जाम लगाएँगे कि आपने फ्रॉड ही करा है। चलो ठीक है, was not found to be in existence and meaning thereby, मतलब सिंपल सी बात ये कि सप्लायर नॉन एग्जिस्टेंस है, क्या बेसिस है नहीं है कुछ नहीं पता, और चूँकि वो नॉन एग्जिस्टेंट था इसका मतलब ये हुआ कि परचेज जो शो किया गया है परचेजर के द्वारा वो बोगस हो गया, सिर्फ इस वजह से कि सप्लायर नॉन एग्जिस्टेंट पाया गया। क्या रीजन है, क्या बेसिस है, अभी दिखाऊँगा मैं नीचे HIGH COURT ने क्या कहा। इस बेसिस पे कि वो नॉन एग्जिस्टेंट था इसलिए परचेज बोगस हो गया। If the seller was not found या found non existence, the proceedings can be initiated, but the authorities have failed to consider the fact that GST returns as prescribed under the Act was filed by the seller to which not a single word has been whispered while filing the impugned order. मतलब इस बात को समझिए कि अगर यहाँ कोई परचेजर है, यहाँ एक सेलर है, इसने इस परचेजर को माल बेचा है लेट सपोज 1 करोड़ रुपए का। अब 1 करोड़ रुपए का परचेज इसने किया, इस पे आईटीसी ले रखा है इसने 18% का, 18 लाख रुपए।
और इसने अपनी जीएसटी की रिटर्न्स जो है वो भरी हुई है। इसके अंदर जो इसकी 18 लाख की लाइबिलिटी है ये इसने पे करी है। मान लो ये 19-20 का मैटर है, मान लो जजमेंट है, ऐसा नहीं है, मान लो एक बार टैक्स पीरियड के लिए समझाने के लिए। अब सेलर ने जब ये 18 लाख की लाइबिलिटी पे कर दी उन्नीस बास, उन्नीस बीस में, और इसने इसका इनपुट टैक्स क्रेडिट भी ले लिया, तो अब यहाँ पर सेलर बाद में अपना जीएसटी रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवा दे रहा है या उसका कैंसिल हो गया है, जिस भी वजह से हो सकता है बिजनेस बंद हो गया हो। तो इस बेसिस पे कि आपने जिससे परचेज किया था वो अब नॉन एग्जिस्टेंट है, ये चेक किए बिना कि उसने जिस इनवॉइसेस का आईटीसी लिया है क्या उसका gst return सप्लायर ने फाइल करके टैक्सेस वगैरह पे करे है या नहीं, क्या ये सही है? तो HIGH COURT ने कहा नहीं भैया ये बिल्कुल गलत है, ये बिल्कुल गलत है। The impugned order are set aside. इस बेसिस पे कि आपने सेलर की gst return जो कि आपके GST portal पे अवेलेबल होती है उसको बिना चेक किए, उसके लिए एक वर्ड आपने ऑर्डर में नहीं बोल रखा जो इन्होंने ऑर्डर इन ओरिजिनल पास करा होगा, तो आप ऐसा काम कैसे कर सकते हैं? The matter जो है उसको रिमांड किया गया फर्स्ट अपीलेट अथॉरिटी को। HIGH COURT ने बोला कि भैया फर्स्ट अपीलेट अथॉरिटी ने जो इस मामले को डिसमिस किया, रिजेक्ट किया, वो दोबारा सुने और इस मैटर पे एज पर द प्रोविजंस जो है वो ऑर्डर दिया जाए। तो बेसिकली जो ये ऑर्डर्स आ रहे हैं या नोटिसेज आ रहे हैं, इसमें प्रॉपर ऑफिसर्स क्यों नहीं इस बात को समझ पा रहे या क्यों नहीं समझना चाह रहे कि भैया हमारा जो परचेजर है या जो हमारा सेलर है वो आज की डेट में नॉन एग्जिस्टेंट है या कैंसल्ड है। नॉन एग्जिस्टेंट मतलब फर्जी ही हो गया, ऐसा कैसे हो सकता है? अगर आप सारे केसेस में इसी तरीके से नॉन जेन्युइन एलिगेशंस लगाते रहेंगे तो जीएसटी आने वाले समय में एक नाइटमेयर बनने जा रहा है। क्योंकि यहाँ पर अब देखिएगा HIGH COURT ने क्या कहा है। देखिए अगर मैं आपको दिखाऊं इनका, देखिए observation, under the GST regime all details are available, सारा का सारा डेटा GST portal पे अवेलेबल है। The authorities could have very well verified as to whether after filing of 1 and 3B how much tax has been deposited by the uh, by the selling dealer. यानी कि सेलिंग डीलर से कितना टैक्स जमा हुआ ये तो आप पोर्टल से ही देख सकते हैं। But the authorities have failed to do, और अथॉरिटीज ने वो काम करा ही नहीं। Thus looking to the said fact the impugned orders cannot be sustained in the eyes of law. इस वजह से ये वाला ऑर्डर जो है ये इनवैलिड रहेगा और ये ऑर्डर पूरी तरीके से निरस्त कर दिया गया और इस पिटीशन को अलाउ किया गया। ये हो गई एक महत्वपूर्ण बात। इसमें और एक मजेदार बात है, बहुत ही खतरनाक। ये जो केस है, जो जो हमारा एग्जाम्पल था ना, अब यहाँ पर देखिएगा ये जो परचेजर है भाई साहब, ये तो कॉम्पोजिशन टैक्स पेयर था, जिस पीरियड का, जिस पीरियड का ये मामला था उस पीरियड में ये कॉम्पोजिशन में था। हालाँकि वो क्वेश्चन था ही नहीं HIGH COURT के सामने, लेकिन आप ये समझो कि कॉम्पोजिशन टैक्स पेयर के ऊपर ऑफिसर एलिगेशन क्या लगा रहे हैं कि आपने इनपुट टैक्स क्रेडिट जो है वो ऐसे पर्सन से लिया है जो कि नॉन एग्जिस्टेंट है या, आ, जो भी आपका मामला है वो नहीं, वो आपको आईटीसी मिलना चाहिए था। अरे भैया कॉम्पोजिशन तो वैसे ही आईटीसी नहीं लेता, ये एलिगेशन बना कैसे? ये, अ, एडजुडिकेशन लेवल पे खत्म क्यों नहीं हुआ? मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा, क्योंकि जो <clears throat> डिपार्टमेंट की तरफ से बात कही गई है वो भी पढ़ने लायक है। अब हम लोग क्या करेंगे, अपने GST PLATFORM के चैनल पे ऐसे इंपॉर्टेंट जजमेंट का एनालिसिस आपके साथ हम लोग लाइव करेंगे, तो आप इसके लिए हमारा चैनल SUBSCRIBE कर लीजिएगा, क्योंकि जजमेंट्स <clears throat> जो है काफी इंपॉर्टेंट तरीके से और बहुत ही एक आपको एक सोचने की क्षमता जो है वो दे रहे हैं कि किस तरीके से आपको काउंटर करना है और किस तरीके से प्रॉपर ऑफिसर्स को वर्क करना है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज्यादा तादाद में हरासमेंट जो है वो किया जा रहा है टैक्स ऑफिसर्स का, सॉरी TAXPAYERS का, ऑफिसर्स का तो क्या ही हरासमेंट होगा, सॉरी। सीबीआईसी जो है, सीबीआईसी या गवर्नमेंट को जो है और स्टेट गवर्नमेंट्स को जो है एक स्ट्रिक्ट सर्कुलर या एक ऐसा एसओपी निकालना चाहिए कि इन चीजों को देखते हुए एक स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस रहे कि ऐसे कुछ भी केसेस बना बना करके लोगों को परेशान करने वाला जो काम है ये थोड़ा सा जो है वो दिक्कत वाला है। अब देखिए इसमें क्या है, जो डिपार्टमेंट की तरफ से ऑफिसर हैं या जो काउंसिल हैं वो कहते हैं सपोर्टेड द इम्प्यून्ड ऑर्डर्स, उन्होंने ऑर्डर को सपोर्ट किया and submitted that it is not in dispute that the petitioner has opted for compounding in composition levy, but merely opting for composition will not prohibit the respondent for initiating the proceedings under section 74. Okay, मतलब ये कह रहे हैं कि सिर्फ आपने कंपोजिशन ले लिया है इस वजह से सेक्शन 74 नहीं लगेगा, ऐसा नहीं है। आगे, he further submit that purchases have been shown by the petitioner from the supplier and at the time of survey the aforesaid firm was non-existent. क्या कह रहा है डिपार्टमेंट कि जो परचेज, जो परचेजेस की गई है ना कंपोजिशन टैक्स पेयर रेसिपिएंट या पेटिशनर के द्वारा, उसने परचेजेस दिखाई है, लेकिन वो जो परचेजेस हैं वो बोगस हैं, वो जो परचेजेस हैं वो बोगस हैं, इसलिए at the time of survey जो है वो नॉन एग्जिस्टेंस पाया गया सप्लायर, तो परचेजेस जो है वो बोगस हो गई। मीनिंग, अब इनका मीनिंग क्या है यहाँ से, meaning thereby the purchases shown by the petitioner are bogus. ठीक है, परचेज को बोगस कर दिया, आईटीसी छोड़िए, परचेज ही बोगस हो गई आप। He submitted that the legitimate tax which should be received by the state from the said purchases. He submitted that the legitimate tax which should be received by the state for the said purchases have not been deposited and as such the proceedings are justified.
भैया क्या बात है, आपने परचेज किया, आप कॉम्पोजिशन में हो, आपने आईटीसी नहीं लिया, सामने वाले वन थ्री बी फाइल करके बैठे हैं, उसने टैक्स पे कर दिया, तो ये सवाल कहाँ से उठ गया कि लेजिटिमेट टैक्स उस परचेज के ऊपर पे नहीं हुआ। कॉम्पोजिशन टैक्स पेयर परचेज पे टैक्स थोड़ी पे करेगा, परचेज को सेल करेगा, सेल पे टैक्स पे करेगा। He further submitted that the authorities have clearly and categorically observed that the petitioner has failed to discharge the burden with regard to the deposit of tax on the alleged purchases being made from the supplier. He prays for dismissing the, मतलब कुछ भी बोला जा रहा है, कुछ भी कहा जा रहा है कॉम्पोजिशन टैक्स पेयर के ऊपर, ये कहते हुए कि परचेजेस ही बोगस है, आपने परचेजेस बोगस दिखाई इसलिए सेल बोगस है, पता नहीं क्या कहना चाह रहे हैं। परचेजेस बोगस है तो सेल नहीं दिखलाई, ये सेल दिखलाई क्या करा। तो यहाँ पर आप इस चीज को आप समझिएगा कि कंपोजिशन टैक्स पेयर वाले जो हैं वो भी अब सुरक्षित नहीं है, उनके ऊपर भी एलिगेशन लगेंगे, HIGH COURT तक मामला जाएगा, बिना वेरिफिकेशन के, बिना कोई चीज जांचे परखे, बस उठा करके ऑर्डर जो है वो कर दिया जाना है। और जो भी है, जो भी पिटिशनर है, जो भी रेसिपिएंट है, ये मामला नोटिस के लेवल में ही क्यों नहीं खत्म हुआ, मुझे तो यही समझ नहीं आ रही, HIGH COURT तक गया क्यों। खैर जो भी है, अब आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से जीएसटी में काम हो रहा है और आपको किस तरीके से काम करना है। अगर आपको जीएसटी के अंदर कॉन्फिडेंटली नोटिस का रिप्लाई करना है ऑफिसर्स के सामने चीजों को अच्छे ढंग से, ऐसा नहीं रूडली जाकर के एकदम लड़ पटेंगे, लड़ पटेंगे और लड़ेंगे और ये वो नहीं, एज पर प्रोविजंस आपको बात करनी होगी। उसके लिए आपको पता होना चाहिए जीएसटी का प्रोविजंस कि आपके क्या अधिकार हैं, प्रॉपर ऑफिसर्स के क्या अधिकार हैं, आपकी क्या ड्यूटीज है, प्रॉपर ऑफिसर की क्या ड्यूटीज हैं, आपने कोई सेक्शन का वायोलेशन किया नहीं किया, इसके लिए आपको पूरा एक कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए। आप ये नहीं कह सकते मुझे वो सेक्शन पता है, मुझे वो सेक्शन नहीं पता, वो मेरे काम का सेक्शन नहीं है। होता क्या है, जो ये हमारा जीएसटी का फुल कोर्स है, इसके अंदर हमने total sections, total circulars, rules, notifications, circulars जो रेलिवेंट हैं, वो सारी चीजें हम लोगों ने इसमें कवर करी है 180 घंटे में। अब लोग कहते हैं सर 180 घंटे का तो काम ही नहीं है हमें, हमें तो काम ही नहीं है उन सेक्शंस का जो आपने पढ़ाया है। अरे भाई जीएसटी के अंदर कोई सेक्शन है तो काम के लिए ही है, काम के लिए ही है आपका सेक्शन। सिर्फ सेक्शन थ्री बी थ्री बी भरते रहोगे तो नोटिस का रिप्लाई कैसे दोगे, कल को नोटिस सबको आना है। तो ऐसा कोई सेक्शन नहीं है जो आपके काम का नहीं है। आप ये सोच कैसे रहे हो मेरे काम का सेक्शन नहीं, आपने क्यों पढ़ा दिया? तो भैया ऐसी अगर गलत फहमी है तो डूब जाओगे, डुबा दोगे क्लाइंट को, मैं बता रहा हूं, समझ जाओ इस चीज को। खैर अगर आप जीएसटी का फुल कोर्स लेना चाहते हैं जिसमें आपको रजिस्ट्रेशन से लेकर के return filing, invoice, levy, RCM, assessment, audit, service of notice, advance ruling, provisions, inspection, appeal filing, return filing, notice reply, valuation rules, e way bill rules, e invoice, refund, deemed exports, merchant exports, कौन सा प्रोविजन काम का नहीं है आपके?
इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर का रिफंड, इनपुट टैक्स, एक दो लोग ही कह रहे हैं। हमारे इस कोर्स में लगभग लगभग जितने लोग जुड़े हुए हैं सबने ये कहा कि बहुत डिटेल्ड एनालिसिस करा है। कुछ एक आधे हैं जिन्होंने इंक्वायरी करी, तो एक आधे का फीडबैक मैं आपको दे रहा हूं, कह रहे हैं कि ये यूजफुल नहीं है, इतने सेक्शंस का हमें काम ही नहीं है, हमें तो सिर्फ रिटर्न फाइलिंग बता दो। अरे भैया रिटर्न फाइलिंग तो यूट्यूब पे देख लो, सब जगह पता है। तो समझो इस बात को, रिटर्न फाइलिंग बहुत बड़ा तीस मार खान वाला काम अब रहा नहीं जीएसटी के अंदर, है ना। Reverse charge, discount, real estate, payment of tax, interest, composition, GSTR nine nine C, ये सारी चीजें। ऐसा नहीं है return filing is is a useless thing, वो भी है, वो भी है, बट रिटर्न फाइल करने में आपको प्रोविजन तो पता होने चाहिए कि किस टेबल में कौन सा फिगर क्यों भर रहे हो। कल को डिपार्टमेंट आपसे सवाल पूछेगा तो क्या बोलोगे, क्यों भर दिया आपने। तो इस वजह से आप इस कोर्स का बेनिफिट ले सकते हैं। 180 घंटे की ये क्लासेस अभी आपको दी जाएँगी दिवाली के उपलक्ष्य पे डिस्काउंटेड ऑफर्स में। तो आप अगर इस दिवाली ऑफर का बेनिफिट लेना चाहते हैं तो नंबर्स आपको स्क्रीन पे दिए गए, इन नंबर्स पे कॉल कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए और आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको अमेंडमेंट क्लासेस जो हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करी जाती है। अगर आप लोगों ने अभी तक मंथली टैक्स मैगजीन का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो दिए गए नंबर्स पे कॉल करके, व्हाट्सएप करके आप हमारी मंथली टैक्स मैगजीन का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। और ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोस एंड एनालिसिस के लिए आप हमारे चैनल को फॉलो कर लीजिएगा। Thank you.